हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक न्यू वीडियो के साथ। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Kidnapping और Abduction में क्या डिफरेंस होता है, कौन सा प्रोविज़न गवर्न करता है, क्या इसमें पनिशमेंट का प्रावधान है, वो सारे वीडियोस आपकी कंसेप्ट इस वीडियो की हेल्प से आपके बिल्कुल कंक्लूड होने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं Kidnapping का प्रोविज़न दिया गया है सेक्शन 359 तो 361 एंड सेक्शन 362 में Abduction की बात की गई है। दोस्तों, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप तक भी टाइम टू टाइम पहुंच सके। तो without wasting time let's start this video. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एक्यूज्ड का इंटेंशन क्या होता है Kidnapping के केस में और Abduction के केस में। तो in the case of kidnapping the intention of the person kidnapping a minor is immaterial so as to the crime committed by the accused. यानी कि उसकी जो इंटेंशन है उसको Kidnapping करने की वो मायने नहीं रखती है, बल्कि किस इरादे के पर्पस से उस बंदे का किडनैप किया गया था वो ज़्यादा ज़रूरी है। In the case of abduction the intention of the person abducting is a very important factor in determining the guilt of the accused person. यानी कि किस इंटेंशन से उस बंदे व्यक्ति को अपहरण किया गया था वो मायने रखती है। बिकॉज बेसिकली Abduction का मीनिंग होता है अपहरण कर लेना किसी को। किडनैप तो सिर्फ फॉर द पर्पस, लेकिन Abduction जो है एक वायलेंस के रूप में किसी को अपहरण करके रखना वो उस कैटेगरी में आता है, तो जो कि आगे हम पूरे डिटेल्स में इस वीडियो में देखने वाले हैं। उसके बाद बात करते हैं करते हैं क्राइम कॉन्टिन्यूटी की। Kidnapping is not a continuing offence. Kidnapping जैसे कि सपोज कि आपको कोई किडनैप करके ले गया तो वो एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस नहीं है क्योंकि उसने जस्ट आपको किडनैप किया हुआ है। एंड जो Abduction है वो इन फर्दरेंस ऑफ Kidnapping जब हो जाएगा किसी भी क्राइम को कमिट करने के लिए तो उसको Abduction की कैटेगरी में रखेंगे। The offence is done as soon as the person accused removes the person from his or her lawful guardianship. यानी कि ये जो ऑफेंस तभी माना जाएगा कि जब भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को किसी की लॉफुल गार्जियन से आ, ले जाता है बिना उसकी परमिशन के, उसको हम तो Kidnapping कहेंगे। Kidnapping बेसिकली सेक्शन 359 और ipc का कहता है कि ipc divides kidnapping into two classes. पहला है कि Kidnapping फ्रॉम इंडिया, दूसरा है Kidnapping फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप। और सेक्शन 360 में फर्दर बात की गई है कि kidnapping from India and kidnapping from lawful guardianship के बारे में। और वहीं Abduction जो है वो एक कंटिन्यूइंग प्रोसेस है क्योंकि and in this the person so abducted is removed from one place to another. अब बात करते हैं गार्जियनशिप की। The person kidnap is removed from the lawful guardianship. A child without a guardianship cannot be kidnapped. यानी कि जो एक छोटा बच्चा है अगर बिना गार्जियनशिप के उसको किडनैप नहीं किया जा सकता। Guardianship is immaterial to determine the offense of abduction. It has reference exclusively to the person abducted. यानी कि Abduction के केस में क्या है कि उसका गार्जियन का मानना कोई मायने नहीं रखता है, बल्कि ये मायने रखता है कि उस बंदे का अपहरण हुआ है। इस इट मीन्स कि kidnapping involves taking away or enticement by the kidnapper, the means used for such purpose is irrelevant. Kidnapping बस आपने किसी को किडनैप कर लिया, लेकिन किस पर्पस से किया है वो मायने नहीं रखता है। बस आपने किसी को किडनैप कर लिया, यानी कि किसी एक व्यक्ति को किसी लॉफुल गार्जियनशिप से अलग कर लिया, इतना बहुत है। और वहीं अगर आपने किसी फोर्स का यूज़ कर लिया, उसमें कोई कंपल्सन का, कोई दबाव का, तो फिर वो Abduction बन जाएगा। तो वही है कंसेंट में जैसे बेसिकली बात करें कि जो इमेटीरियल है और Abduction में क्या है कि किसी भी पर्पस से जो लेके गया है वो मायने रखता है। इसका प्रोविज़न दिया गया है ipc के सेक्शन 359 से 361 में Kidnapping को डिफाइन किया गया है, जिसमें हमने देखा कि सेक्शन 359 में कहता है कि Kidnapping जो है वो टू क्लासेस में बांटी गई है। पहला है Kidnapping फ्रॉम इंडिया और दूसरा है Kidnapping फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप। 360 में Kidnapping फ्रॉम इंडिया है और 361 में है Kidnapping फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप, जो कि कहता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे माइनर को, मतलब अगर 16 साल का मेल है या फिर 18 साल की फीमेल है, किसी भी व्यक्ति को, फिर चाहे वो अनसाउंड माइंड है, उसको बिना किसी पर्सन से लॉफुल गार्जियन से लेकर जाता है तो माना जाएगा कि उसको किडनैप कर लिया गया है। और lawful guardianship include any person lawfully entrusted with the case or custody of such minor or other person. उसके बाद Abduction की डेफिनेशन दी गई सेक्शन 362 में, जिसको अगर हम सिंपल भाषा में कहें तो अपहरण कहते हैं। इसमें क्या है कि एक आदमी दूसरे आदमी को किसी भी फोर्स या फ्रॉड की वजह से एक जगह से दूसरी जगह ले जाए, उसे Abduction कहेंगे। और ये धारा जो है, ये ध्यान देना जरूरी है कि हमेशा दूसरी धारा के साथ ही लगती है, अकेले नहीं लगती। यानी कि अगर Abduction आप किसी पर्पस के लिए ले गए थे, सपोज कि उसको मारने के पर्पस से हमने उसका अपहरण किया पहले, या उसको लूट लिया, फिर उसके बाद उसको मारने ले गए थे, तो पहले तो उस पर मारने की धारा लगेगी, उसके बाद अपहरण की धारा लगेगी, यानी कि अकेले ये धारा नहीं लग सकती। उसके बाद अगर हम बात करें कि डेफिनेशंस की, तो डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल है कि kidnapping is a criminal offence where a person is unlawfully taken and carried away by another person using force or fraudulent means and seized by the person against his will, while abduction is an act of taking away the person by another person without his or her consent. Minor age की बात की जाए इसमें तो it is committed only in respect of minor, यानी कि Kidnapping जो है वो सिर्फ सिर्फ माइनर से रिलेटेड हो सकती है। माइनर क्या, 16 साल का लड़का और 18 साल की लड़की, या फिर कोई भी एक अनसाउंड माइंड को जब लेके जाते हैं तो Kidnapping माना जाएगा। जबकि abduction is committed in respect of any person of any age and there is no bar to any specific age of person. यानी कि दोस्तों बेसिकली डिफरेंस Kidnapping और Abduction का कंक्लूड हम ये कह सकते हैं कि जो Kidnapping है वो किसकी हो सकती है, या तो कोई 16 साल का लड़का होगा या 18 साल की लड़की होगी, या फिर कोई भी अनसाउंड माइंड किसी को लॉफुल गार्जियनशिप से लेकर जाता है तो उस मामले में Kidnapping कहा जाएगा। लेकिन Abduction जो है वो किसी भी एज में हो सकती है, यानी कि 18 से अगर 20 साल हो गया तो Abduction माना जाएगा। मतलब इस Abduction के केस में कोई एज, स्पेसिफिक एज का बार नहीं दिया गया है।
और ये जो सेक्शन दिए गए हैं सेक्शन 359 से 361 में Kidnapping है और सेक्शन 362 में Abduction की डेफिनेशन दी गई है under the Indian Penal Code 1860। इस तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स पाने के लिए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो उस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर आप भी कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे ipc की वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। Definitely as soon as possible आपकी जो वीडियो है अपलोड कर दी जाएगी। मिलते हैं जल्दी आपको न्यू टॉपिक के साथ। Thanks for watching this video.